Hello students, today in this video we are going to understand question and answer of your chapter 4 from the diary of Anne Frank. इस वीडियो में हम समझने जा रहे हैं आपके Question and Answer जो आपका chapter 4 है from the diary of Anne Frank. इसके प्रो स्टोरी का वीडियो हम पहले जारी कर चुके हैं। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी और उससे पहले के चैप्टर की वीडियो की लिंक भी आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं question and answer. Section first है ओरल कॉम्प्रिहेंशन चेक। इसमें आप जो भी टेक्स्ट बुक में लेसन के अंदर Question Answer दिए हैं पहले उनको समझेंगे। अभी तक आपने यदि M.P.English classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। फर्स्ट क्वेश्चन है, what makes writing in a diary a strange experience for Anne Frank? Anne Frank के लिए डायरी में लिखना एक अलग तरह का अनुभव क्यों था? इससे पहले Anne Frank जो बच्ची थी उस टाइम पर 13 साल की थी, उसने कोई इस तरह की डायरी नहीं लिखी थी। तो इसलिए क्वेश्चन बनता है, एनी के लिए डायरी में लिखना एक अलग तरह का अनुभव, एक्सपीरियंस क्यों था? आंसर देखें, it is a strange experience for Annie because she had never written in a diary before. यह एनी के लिए एक नया अनुभव था, एक अजीब अनुभव था, क्योंकि उसने पहले, इससे पहले कभी कोई डायरी नहीं लिखी थी। And she thinks that later on no one else, not even she herself, will be interested in reading a 13-year-old school girl diary. और Anne Frank सोचती है कि बाद में कोई भी, वो खुद भी, she herself, वो खुद भी इस डायरी को पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लेगी, जो कि एक 13 साल की लड़की ने डायरी लिखी है, उसको पढ़ने में कोई इंटरेस्ट नहीं लेता है, तो कोई तो लेगा ही नहीं, वो खुद भी इंटरेस्ट नहीं लेगी, इसलिए उसके लिए एक नया अनुभव, अलग तरह का अनुभव था। Question 2, why does Annie want to keep a diary? Anne Frank जो हैं डायरी क्यों बनाना चाहती हैं? आंसर है, Annie wants to keep a diary, Annie diary बनाना चाहती हैं because she feels, क्योंकि वह महसूस करती है that she has no true and sincere friend with whom she could share her secrets, क्योंकि उसका कोई सच्चा दोस्त नहीं है, कोई निष्कपट ऐसा सिंसियर फ्रेंड नहीं है जिसको कि वो अपने सीक्रेट्स को शेयर कर सके, बांट सके, अपने मन की बातों को वो किसी को बता सके, इसलिए वो डायरी बनाना चाहती है। थर्ड क्वेश्चन है, why did Annie think she could confide more in her diary than in people? Annie को क्यों लगता था कि वह लोगों से ज़्यादा अपनी डायरी पर भरोसा कर सकती थी? कन्फाइड माने भरोसा करना। तो एनी को ऐसा क्यों लगता था कि वह लोगों से ज़्यादा अपनी डायरी पर भरोसा कर सकती थी? आंसर है, Annie felt that paper had more patience than people. ये सेंटेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके बुक में आया है। वो कहती हैं कि एक पेपर, एक कागज़ में ज़्यादा धैर्य होता है, लोगों की अपेक्षा ज़्यादा पेशेंस होता है। To listen to her thoughts, तो उसके विचारों को सुनने में वो मानती हैं कि कागज़ में ज़्यादा पेशेंस है लोगों की अपेक्षा। लोग उसकी बात को नहीं समझेंगे, सुनेंगे, परंतु एक पेपर, एक डायरी का कागज़ उसकी बात को समझ सकता है। She doesn't have a true friend to confide in. उसका कोई भी सच्चा दोस्त नहीं है जिसमें कि, जिस पर कि वो भरोसा कर सके। So it was easier for her, इसलिए उसके लिए ये सरल है, to write all kinds of thoughts, सभी तरह के विचारों को लिखना उसके लिए सरल है, which she had in her mind in her diary, जो कि उसके दिमाग में है उनको वो अपनी डायरी में लिख सके, उसके लिए ये ईजियर है। फोर्थ क्वेश्चन देखें, why does Annie provide a brief sketch of her life? आपने स्टोरी का वीडियो देखा होगा तो उसमें वो अपने डायरी में लिखने से पहले वो ये बात कहती हैं कि अ, अपने जीवन के बारे में संक्षिप्त विवरण, ब्रीफ स्केच वो देना चाहती हैं। तो इसलिए क्वेश्चन बनता है, एनी अपनी ज़िंदगी के बारे में संक्षिप्त विवरण क्यों देती हैं, एक ब्रीफ स्केच क्यों देती हैं? तो आंसर है, Annie provides a brief sketch of her life in her diary. Annie अपनी डायरी में अपने जीवन के बारे में संक्षिप्त विवरण देती हैं बिकॉज, क्योंकि she thought it would help the readers to understand her stories in diary, क्योंकि वो ऐसा सोचती थी कि ये रीडर्स जो भी उसकी डायरी को पढ़ेगा उस रीडर्स को हेल्प मिलेगी, मदद मिलेगी to understand her stories in diary. Diary में उसकी कहानियों को समझने में जो भी रीडर है जो उस डायरी को पढ़ेगा उसको समझने में मदद मिलेगी, इसलिए वो ब्रीफ स्केच बताती हैं, क्योंकि वो डायरी में जो भी घटना लिखने वाली थी उसे पहले एक थोड़ा सा अपने जीवन के बारे में वो संक्षिप्त विवरण देना चाहती थी। अगला क्वेश्चन है, what tells you that Annie loved her grandmother?
किस बात से आपको लगता है कि एन अपनी दादी माँ से प्यार करती थी, या पूछ सकते हैं describe Annie's love for her grandmother. Annie का अपनी दादी माँ के प्रति प्यार को डिस्क्राइब करो, वर्णन करो। आंसर देखें, Annie loves her grandmother so much. Annie अपनी दादी माँ को बहुत ज़्यादा प्यार करती है। She stayed with her grandmother, वो अपनी दादी के साथ रुकी थी, ठहरी थी गांव में अपनी बहन के साथ में। आफ्टर हर ग्रैंडमदर डाइड, अपनी दादी माँ की मृत्यु के बाद, Annie often thought about her. Annie अक्सर उनके बारे में, दादी माँ के बारे में सोचती है, सोचती थी। And lit a candle for her on her own birthday. और जब उसका खुद का बर्थडे होता है एनी का, तो अपने बर्थडे की मोमबत्तियों के साथ में वो एक कैंडल, एक मोमबत्ती दादी माँ के लिए भी जला के रखती है, ताकि वो फील कर सके दादी कि मुझे भी बर्थडे पर याद किया। क्वेश्चन 6 देखें, Why was Mister Keesing annoyed with Annie? What did he ask to do? Mister Keesing Anne से क्यों चिढ़ते थे, क्यों नाराज थे, उन्होंने उससे क्या करने को कहा? मिस्टर कीसिंग ने एनी को क्या करने को कहा और वो क्यों नाराज होते थे? तो आंसर है Mister Keesing was Annie's math teacher. Mister Keesing Annie के गणित के शिक्षक थे। She used to talk and disturb the class during his period. Annie बहुत बात किया करती थी, पूरी क्लास को डिस्टर्ब किया करती थी पीरियड के दौरान। This annoyed him, और इस बात से वो चिढ़ते थे। मिस्टर कीसिंग इस बात से चिढ़ते थे, नाराज थे। आफ्टर रिपीटेड वार्निंग्स, बार बार चेतावनी देने के बाद भी, when she did not stop talking, जब एनी ने बात करना बंद नहीं किया, he asked her to write a composition on a chatter box as a punishment. तो फिर मिस्टर कीसिंग ने एनी को एक निबंध, एक कंपोजिशन, एक दंड के स्वरूप लिखने के लिए कहा, जिसका टाइटल था ए चैटर बॉक्स, बातूनी। अगला क्वेश्चन है, how did Annie justify her being a chatter box in her essay? Annie ने किस तरह अपने निबंध में अपने को, खुद को बातूनी बताने को सही साबित किया, कैसे जस्टिफाई किया उसने अपने निबंध में खुद को बातूनी बताने के लिए, जो वो पनिशमेंट के रूप में उसको निबंध लिखने के लिए दिया गया था चैटर बॉक्स पर, तो फिर कैसे एक्सप्लेन किया उसने, ये क्वेश्चन है। आंसर है, इन हर ऐसे, अपने निबंध में एनी जस्टिफाइड, एनी खुद को साबित किया उसने, जस्टिफाई किया that talking was a student's trait.
कि बात करना एक विद्यार्थी की विशेषता होती थी, कोई भी स्टूडेंट बात करता ही है। मोर ओवर, इसके अलावा she had inherited it from her mother, और इसके अलावा उसे ये चीज़ बात करने की जो टॉकिंग की जो विशेषता थी, ट्रेट, ये उसको अपनी माँ से वंशानुगत मिली थी, इनहेरिटेड मिली थी। Though she would try to control it yet would not be able to cure it. हालांकि वो इस बात, इस टॉकिंग की आदत पर नियंत्रण करने का प्रयास करेगी, वो कहती है, फिर भी वो इसको पूरी तरीके से क्योर नहीं कर पाएगी, ठीक नहीं कर पाएगी बातूनी की आदत को। One could not do much about the inherited taste, क्योंकि कोई भी अपनी वंशानुगत जो आदतें हैं उनके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं कर सकता, जो पैदाइशी उसको मिली हैं उन बातों के बारे में सुधार करना मुश्किल होता है। तो अगला क्वेश्चन देखें, do you think Mister Keesing was a strict teacher? क्या आपको लगता है, सोचते हैं आप कि मिस्टर कीसिंग एक सख्त अध्यापक थे, एक स्ट्रिक्ट टीचर थे, क्या आपको लगता है? तो आंसर है यस, हाँ। I think Mister Keesing was a strict teacher but he was not rigid. हाँ, मैं सोचता हूँ, आप लिख सकते हैं इस आंसर में कि मिस्टर कीसिंग एक सख्त टीचर थे परंतु वो रिजिड नहीं थे। रिजिड माने कठोर, बिल्कुल कर्कश टाइप का, इस तरह का नेचर नहीं था उनका। He expected discipline and silence in his class while he was teaching. वो उम्मीद करते थे अनुशासन की, शांत रहने की अपनी क्लास में, कि सब लोग शांत रहें, डिसिप्लिन में रहें स्टूडेंट जब वो पढ़ा रहे हों तो उस वक्त। He started giving punishment to Annie only when his repeated warnings had no effect on her. Mister Keesing ने एनी को दंड देना शुरू किया केवल तब जब कई वार्निंग, चेतावनियां देने के बाद उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। And she did not stop talking, और उसने बात करना बंद नहीं किया। अगला क्वेश्चन देखें, What made Mister Keesing allow Annie to talk in class? Mister Keesing ने एनी को कक्षा में बातें करने की स्वीकृति कैसे दे दी, कैसे अलाउ कर दिया मिस्टर कीसिंग ने? फाइनली इस लेसन के लास्ट में ये बात आती है कि उन्होंने बात करने की अनुमति दे दी, तो कैसे किया उन्होंने मिस्टर कीसिंग ने ये, या पूछ सकते हैं how did Mister Keesing's attitude towards Annie change? Mister Keesing का जो एटीट्यूड था वो एनी के प्रति कैसे बदल गया? आंसर देखें, Annie's third punishment was to write a composition on the topic quack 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 said Mistress Chatterbox. Annie को तीसरा दंड मिला था निबंध लिखने का, जो कि टॉपिक था क्वैक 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 यानी काव काव काव। मिसेज चैटरबॉक्स, श्रीमती चैटरबॉक्स ने ये कहा। ये लाल कलर से हम जो लिखा है ये थर्ड पनिशमेंट उनको ऐसे लिखने के लिए एनी को मिला था।
In the form of a poem, एक कविता के रूप में। She wrote that a father swan had beat his ducklings to death for quacking too much. उसने लिखा एनी ने कि जो उस आ, कहानी में जो उसने लिखी कविता के रूप में कि पिता हंस जो है, हंस जो पिता है कहानी में, उसने अपने डकलिंग्स यानी बतख के जो बच्चे होते हैं उनको उनको मार दिया क्योंकि वो बहुत ज़्यादा काँव काँव करते थे, बहुत ज़्यादा बातूनी थे। Mister Keesing liked this essay. अब इसके बाद मिस्टर कीसिंग को ये निबंध पसंद आया and change his attitude towards Annie, और एनी के प्रति उनका जो एटीट्यूड था वो बदल गया। Since then he had allowed Annie to talk in class, और इसके बाद उन्होंने एनी को क्लास में बात करने की अनुमति दे दी थी। सेक्शन टू में आते हैं हम, thinking about the text. Lesson के बाद में Question answer दिए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, was Annie right when she said that the world would not be interested in the musings of a 13-year-old girl? क्या एनी सही थी जब उसने कहा कि दुनिया को एक तेरह साल की लड़की के विचारों में कोई कोई दिलचस्पी नहीं होगी? म्यूजिंग्स माने सोच विचार। एक तेरह साल की लड़की क्या सोचती है, उसने जो डायरी में लिखा था उसके बारे में दुनिया को कोई इंटरेस्ट, कोई रुचि नहीं होगी। तो ऐसा कहते समय क्या एनी सही थी? ये क्वेश्चन है। आंसर देखें, I don't think Annie was right in her speculations that people would not be interested in her musings. मैं नहीं सोचता कि एनी सही थी अपने अनुमान लगाने में कि लोग उसकी सोच विचार पर रुचि नहीं लेंगे। मैं नहीं मानता ऐसा। ऑन द कॉन्ट्ररी, यदि विरोध रूप में बात करें, उल्टा हम बात करें, the world became interested in her musings. हुआ ये बाद में कि दुनिया उसके म्यूजिंग्स, उसके सोच विचार में इंटरेस्ट लेने लगी। When her diary was published under the name the diary of young girl, जब उसकी डायरी जिसका टाइटल था the diary of young girl इस नाम से पब्लिश हुई तो दुनिया इंटरेस्ट लेने लगी। It was translated from its original Dutch language into many languages. उसका अनुवाद डायरी का जो ओरिजिनली तो डच भाषा में थी परंतु कई भाषाओं में हुआ। It became one of the world's most widely read books, और ये दुनिया की सबसे ज़्यादा पढ़ी पढ़ी जाने वाली किताबों में से एक बन गई। सेकंड क्वेश्चन देखें, there are some examples of diary और journal entries in the before you read section. आपके टेक्स्ट बुक में बिफोर यू रीड ये सेक्शन दिए गए हैं, उसमें उनके उन भाग में कुछ डायरी और जर्नल के उदाहरण दिए गए हैं। जर्नल एक ऐसा ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है जिसमें कि तारीख और समय से क्रॉनिकल रूप से घटनाएं दी होती हैं। तो कुछ डायरी और जर्नल के उदाहरण दिए गए हैं आपके लेसन के इस सेक्शन में, बिफोर यू रीड में। क्वेश्चन ये है, compare these with what Annie writes in her diary. इस इनकी जो भी उसमें डायरी में जर्नल में जो दिया गया है पार्ट, उदाहरण दिए गए हैं, उनकी इनकी एन की डायरी से तुलना कीजिए। एनी ने जो डायरी लिखी उससे तुलना करना है। What language was the diary originally written in? Diary मूलतः ओरिजिनली किस भाषा में लिखी गई थी? In what way is Annie's diary different? Annie की डायरी किस प्रकार से अलग है? तो ये क्वेश्चन है। इसमें छोटे-छोटे एक्सट्रैक्ट के रूप में भी आ सकता है कि ओरिजिनली डायरी किस भाषा में थी, तो आपको पता होना चाहिए कि वो डच भाषा में थी। तो चलिए आंसर देखते हैं। Annie's diary was essentially written as a diary of a young teenager and her life. Annie की डायरी दरअसल लिखी गई थी एक डायरी के रूप में जो कि एक किशोर लड़की, एक टीनेजर लड़की जो तेरह साल की थी, उसने अपने जीवन के बारे में एक डायरी लिखी थी। तो डायरी की फॉर्म में थी। Today her diary resembles a memoir. आज उसकी डायरी प्रतीत होती है एक मेमोयर के रूप में, एक संस्मरण के रूप में। संस्मरण जिसमें कि आदमी अपनी पुरानी बातों को, पुरानी यादों को लिखता है डेट वाइज, तो एक मेमोयर के रूप में वो लगती है यदि हम तुलना करें उसकी जर्नल या डायरी के प्रकार से। तो the diary was originally written in Dutch language. अब ये पूछा है कि ओरिजिनली वो किस भाषा में थी, तो डायरी मुख्य रूप से डच लैंग्वेज में थी मूल रूप से। एनीज डायरी इज डिफरेंट. अब प्रश्न ये आता है कि किस तरीके से एनी की डायरी भिन्न थी और लोगों से। तो Annie's diary is different, Annie की डायरी भिन्न थी because it was a lot personal than other diaries, क्योंकि यह अन्य डायरियों से कुछ ज़्यादा ही व्यक्तिगत थी, ढेर सारे तरीके से पर्सनल थी। Her diary was her friend, उसकी डायरी उसके लिए एक दोस्त थी, with whom she could share all her secrets, जिसके साथ वो अपने सारे सीक्रेट्स बांट सकती थी, शेयर कर सकती थी। She had also named it Kitty, उसने इस डायरी का नाम भी रखा था किट्टी। तो ऐसा बहुत कम होता है कि कोई अपनी डायरी का नाम रखे और उसी को संबोधित करे। अगला क्वेश्चन है third, why does Annie need to give a brief sketch about her family? Does she treat Kitty as an insider or an outsider?
एनी को अपने परिवार के बारे में संक्षिप्त विवरण देने की क्या जरूरत पड़ी? क्या वह किट्टी को यानी उस डायरी को अपना करीबी समझती है, अंदर मन की बात वाला समझती है, इंसाइडर समझती है या बाहरी समझती है? तो आंसर देखें, Annie needs to give a brief sketch about her family. Annie को अपने परिवार के बारे में संक्षिप्त विवरण देने की जरूरत थी। अब क्यों जरूरत थी? Without it no one will be interested in reading a diary of a small girl, क्योंकि बिना इसके कोई भी एक छोटी लड़की की डायरी को पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं लेगा, इसलिए जरूरी था। अब ये प्रश्न है कि क्या उसकी डायरी इंसाइडर थी या आउटसाइडर थी उसके लिए? तो फॉर एनी, एनी के लिए हर डायरी किटी, जो उसकी डायरी है जिसका नाम किटी है, इज हर फ्रेंड, वो उसकी दोस्त है diary, with whom she could share all her secrets, जिसके साथ वो अपने सारे सीक्रेट्स शेयर कर सकती थी। She therefore thinks of it as an insider, और इस प्रकार से वो उसको अपने अंदर का करीबी मन का समझती है, इनसाइडर उस डायरी को समझती है। Fourth question, how does Annie feel about her father, her grandmother, Mrs Cuperus and Mister Keesing? What do these tell you about her? Annie अपने पिता, अपनी दादी माँ, मिसेस क्यूपरस और मिस्टर कीसिंग के बारे में क्या सोचती है? ये सब करेक्टर वो हैं जो आपके लेसन में, स्टोरी में आए हैं। तो इन सब के बारे में एनी क्या सोचती है? पिता के बारे में, दादी माँ के बारे में, मिसेस क्यूपरस के बारे में, मिस्टर कीसिंग के बारे में, और इन सबसे आपको एनी के बारे में क्या पता चलता है, उसके बारे में क्या पता चलता है? तो आंसर देखें, Annie loved her father and grandmother and her sixth grade teacher Mrs Cuperus. Annie अपने पिता को प्यार करती थी, अपनी दादी माँ को प्यार करती थी और अपनी छठवीं क्लास की जो टीचर हैं मिसेस क्यूपरस, उनको भी प्यार करती थी। She also loves her teacher Mister Keesing though she calls him old fogey. वो अपने टीचर मिस्टर कीसिंग को भी पसंद करती है, हालांकि वो उसको एक ओल्ड फोगे, एक पुराने रिवाज का, पुरानी परंपरा वाला, पुराने टाइप का टीचर वो उसको मानती है मिस्टर कीसिंग को, पर वो उसको चाहती है। All the above relationship show, अब चूंकि वो सबसे प्यार करती है तो ये सभी संबंध दिखाते हैं that she was a loving, affectionate, creative and intelligent girl, कि वो एक प्यारी, प्यार करने वाली, एक रचनात्मक और एक होशियार बच्ची थी, ये उसके बारे में बताते हैं। ये तो गुण हो गए। पांचवा क्वेश्चन देखें, What does Annie write in her first essay? Annie ने अपने पहले निबंध में, पहले एसे में क्या लिखा? आंसर देखें। इन हर फर्स्ट एसे, पहले निबंध में, Annie wrote about her talkative nature. Annie ने अपने बातूनी स्वभाव, टॉकेटिव नेचर के बारे में लिखा। She tried to justify her trait as a characteristic of every student. उसने अपने इस विशेषता को जस्टिफाई किया एक आ, हर स्टूडेंट की विशेषता के रूप में। उसने कहा कि बातूनी होना तो सभी विद्यार्थियों का गुण होता है, तो ये बात उसने अपने पहले ऐसे में लिखी थी। She also stated that she would try to cure it but was not sure he would be able to do so. उसने ये भी कहा था कि वो इस इस को थोड़ा सही करने की कोशिश करेगी, इस बातूनी की विशेषता को जो उसके अंदर थी, इसको सही करने की प्रयास करेगी, यानी कम बात करेगी। But was not sure he would be able to do so, परंतु वो श्योर नहीं है, पक्का नहीं कह सकती कि वो ऐसा कर पाएगी, बिकॉज क्योंकि she had inherited this trait from her mother, क्योंकि ये गुण उसको उसकी माँ से वंशानुगत रूप से पैदाइशी उसको मिला था। And no one can cure an inherited trait, और कोई भी जो वंशानुगत चीज़ें हैं उनको वो क्योर नहीं कर सकता। छठवां क्वेश्चन देखें। Annie says teachers are most unpredictable, is Mister Keesing unpredictable, how? Annie कहती है कि अध्यापक बड़े अप्रत्याशित होते हैं, अनएक्सपेक्टेड होते हैं, मनमौजी होते हैं, क्या कर दें क्या नहीं कर दें कोई पता नहीं रहता। क्योंकि ये बात जो मूल रूप से थी ये फेल पास के बारे में थी, जब वो आपस में क्लास में बात करते हैं बच्चे आपस में, कौन अगली क्लास में जाएगा कौन पीछे रह जाएगा, तो वो कहती है कि अनएक्सपेक्टेड होते हैं टीचर, तो मनमौजी होते हैं, अप्रत्याशित होते हैं, पता नहीं क्या कर दें। क्या मिस्टर कीसिंग ऐसे ही थे जिनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता था, जो कि अनएक्सपेक्टेड थे, क्या ऐसा था? तो ये क्वेश्चन है। आंसर देखें। According to Annie about a quarter class that are dummies are not fit to be promoted to the next form, but then teachers are the most unpredictable creatures. Annie के अनुसार चौथाई क्लास का चौथा हिस्सा, वन फोर्थ, जो कि डमीज हैं, मूर्ख हैं, जो बच्चे हैं वो फिट नहीं हैं, आर नॉट फिट, वो फिट नहीं है कि उनको प्रमोट किया जाए, उनको टू द नेक्स्ट फॉर्म, अगले क्लास में उनको प्रमोट किया जाए, पास किया जाए। क्वार्टर क्लास यानी एक चौथाई क्लास बेकार है, मूर्ख है। But then teachers are the most unpredictable creatures, परंतु जो शिक्षक होते हैं वो अनप्रिडिक्टेबल होते हैं, उनके बारे में कोई कुछ कहा नहीं जा सकता, अप्रत्याशित होते हैं। They might or might not promote them, वे उनको प्रमोट कर भी सकते हैं, प्रमोट नहीं भी कर सकते हैं, यानी अगली क्लास में उनको भेज भी सकते हैं और नहीं भी भेज सकते हैं, कुछ कहा नहीं जा सकता। फिर मिस्टर कीसिंग के बारे में पूछा है कि वो कैसे हैं। Mister Keesing is unpredictable, mister Keesing भी अप्रत्याशित हैं, मनमौजी हैं। He gives and gives homework to Annie as a punishment. अब ये बात बता रहे हैं कि कैसे अनप्रिडिक्टेबल हैं, तो वो एनी को दंड स्वरूप होमवर्क पे होमवर्क देते रहते हैं, देते रहते हैं। She does it rightly as she can, और एनी इसको बहुत सही तरीके से जितना वो कर सकती है करती है होमवर्क को। She hopes, एनी उम्मीद करती है that after the last essay, कि आखिरी निबंध के बाद Mister Keesing would give her homework again, कि मिस्टर कीसिंग उसको दोबारा होमवर्क देंगे, ऐसा उसको लगता है, क्योंकि उसने मिस्टर कीसिंग के बारे में कुछ ऐसी कविता बना दी थी। But instead he allows Annie to talk in the class, परंतु इसकी बजाय मिस्टर कीसिंग ने एनी को क्लास में बात करने की अनुमति दे देते हैं वो। He also doesn't give her homework again, और वो उसको द्वारा होमवर्क भी नहीं देते हैं। तो ये एक अनएक्सपेक्टेड बात थी, जैसा एनी ने सोचा था वैसा नहीं हुआ, इसलिए मिस्टर कीसिंग भी अनप्रिडिक्टेबल हैं। सातवां क्वेश्चन है जिसमें कि पांच पांच क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि आपके टेक्स्ट बुक से कोटेशन लिए गए हैं, कुछ लाइनें, उन लाइनों से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो पहला इनके बारे में बात ये है क्वेश्चन में, what do these statements tell you about Anne Frank as a person. ये वाक्य आपको क्या बताते हैं कि Anne Frank किस तरह की व्यक्ति थी। अब सभी वाक्यों को हम एक एक करके लेंगे क्वेश्चन में जो दिए हैं और उनके आंसर को लिखेंगे साथ ही साथ में। तो ये बातें कैसे साबित करेंगी कि एनी किस प्रकार की पर्सन थी, व्यक्ति थी, ये क्वेश्चन है। तो फर्स्ट इसमें पूछा गया है, we don't seem to be able to get any closer and that's the problem. Maybe it's my fault that we don't confide in each other. ये कोटेशन लिया गया है, बात ली गई है लेसन से। इसका अर्थ है हम एक दूसरे के करीब नहीं आ पाते और ये मेरी समस्या है। हो सकता है इसमें मेरी गलती हो कि हमें एक दूसरे पर भरोसा नहीं है। ये बात एनी ने कही है। तो अब इससे क्या पता लगता है किस तरह की एनी है। तो आंसर लिखें, these line show, ये लाइनें दिखाती हैं that Annie puts the blame on herself, कि एनी खुद पर दोष लगाती है, that she does not confide in people easily, कि वो आसानी से लोगों पर विश्वास नहीं करती है। इसलिए तो वो कहती है उस लेसन में आपने देखा हो तो कि मेरे दोस्त हैं, बहुत सारे लोग हैं, वो भी परिचित हैं, वो भी दोस्त हैं, परंतु मैं उनको अपने सीक्रेट नहीं बता सकती। तो यहाँ पर यही बात लाइन से दिखती है, वो खुद पर भरोसा नहीं करती।
She does not confide in people easily. वो आसानी से लोगों पर विश्वास नहीं करती है। She does not have true friends to share her thoughts and what is going on in her mind. वो उसका कोई सच्चा दोस्त नहीं है जिससे कि वो अपने थॉट्स को शेयर कर सके, जो भी उसके दिमाग में चल रहे हैं उन बातों को वो किसी से शेयर कर सके, उसका कोई दोस्त नहीं है। सेकेंड लाइन देखें जिसका जो बताएगी किस प्रकार की एनी है। I don't want to jot down the facts in this diary the way most people would, but I want the diary to be my friend. मैं इस डायरी में ऐसे ही कुछ नहीं लिख सकती जिस तरीके से ज़्यादातर लोग लिखते हैं, वैसे मैं नहीं लिख सकती, लेकिन मैं डायरी को अपना मित्र बनाना चाहती हूँ। ये बात एनी ने कही है। तो इस बात से क्या पता लगता है? तो आंसर है she knows her mind. Annie अपने दिमाग को जानती है, मन को जानती है, and has her own way of doing things, और उसका अपना खुद का तरीका है चीज़ों को करने का, एक अलग तरीका है। She is original and not traditional. वो मौलिक है, ओरिजिनल है। ओरिजिनल माने कि जैसी है वैसे ही वो बातें करती है, वैसा ही सोचती है और वैसे ही वो काम करती है और वैसा ही वो लिखती है, कुछ बनावटी नहीं होता। तो ट्रेडिशनल नहीं है वो, परंपरागत नहीं है, यानी दूसरे जैसे लोग करते हैं उस तरह की वो नहीं है। थर्ड देखें point, Margot went to Holland in December and I followed in February, when I was plunked down on the table as a birthday present for Margot. Margot जो उसकी बहन है, एनी की बड़ी बहन, तो वो एक सेंटेंस इसमें आया है, इससे क्या पता लगता है एनी किस तरह की है। मार्गोट दिसंबर में हॉलैंड चली गई थी और मैं फरवरी में गई। ज-, फरवरी में जब गई तो वह आगे बोलती है, जब मुझे मार्गोट के बर्थडे पर, जन्मदिन पर उसके प्रेजेंट के रूप में, उपहार के रूप में मेज पर पटक दिया गया था। तो इस लाइन का क्या मतलब है? वो सिंपली इस बात को कह सकती थी, परंतु एक मजाक के तौर पर बड़े अच्छे तरीके से, रुचिकर तरीके से इस बात को कहती है कि मार्गोट दिसंबर में चली गई, मैं फरवरी में आ गई और मुझे मार्गोट के बर्थडे पर एक गिफ्ट के रूप में पटक दिया, मेज पर पटक दिया। तो ये क्या बताता है मार्गोट के बारे में? तो आंसर है Annie has a good sense of humour. Annie के अंदर मजाक करने का एक अच्छा सेंस है। She knows how to narrate events in a family. वो जानती है कि एक परिवार में किस प्रकार से घटनाओं को नैरेट कैसे करते हैं लोग, कैसे बात करते हैं परिवारों में, वो इसी, इसी प्रकार से उसने डायरी में लिखा है। फोर्थ देखें, ये सेंटेंस है, if you ask me there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back, but teachers are the most un-, unpredictable creatures on earth.
एनी कहती है अगर आप मुझसे पूछो तो कक्षा में कम से कम चौथाई छात्र कमजोर हैं, डमीज हैं, बेवकूफ हैं, मूर्ख हैं, उन्हें इसी कक्षा में रखना चाहिए, प्रमोट नहीं करना चाहिए। लेकिन अध्यापक इस पृथ्वी पर सबसे अनएक्सपेक्ट, अनप्रिडिक्टेबल, अप्रत्याशित जीव हैं जिनके बारे में कोई कुछ कह नहीं सकता। तो ये लाइन का क्या मतलब है? तो आंसर है शी इज ऑब्जर्वेंट, वह एक तेज नज़र वाली चौकस है एनी, एंड एनालिटिकल और विश्लेषक है, and forms her own opinion, वो अपनी खुद की राय बनाती है। तो ये विशेषताएं बताती हैं इस लाइन से एनी के बारे में। पांचवा और आखिरी, anyone could ramble on and leave big spaces between the words, but the trick was to come up with convincing arguments to prove the necessity of talking. जब मिस्टर कीसिंग उसको निबंध लिखने के लिए देते हैं तो वो निबंध लिखते टाइम पर इस बात को कहती है एनी, ये बात है कि कोई भी बेसिर पैर की बातें, फालतू की इधर उधर की बातें लिख करके ज़्यादा ज़्यादा शब्दों के बीच में जगह छोड़ करके, स्पेस छोड़ करके लिख सकता है, पेज ही भरना है तो कोई भी कैसे भी कर सकता है, निबंध को लिख सकता है। पर मुद्दा ये है कि मैं बात करना कितना जरूरी है इसको सिद्ध करने के लिए अच्छे बिंदुओं को लिखना चाहती हूँ, क्योंकि वो ओरिजिनल लिखना चाहती है, जैसी सोचती है वो वैसी लिखना चाहती है। तो इसलिए वो कहती है कि मैं दूसरों की तरह नहीं लिखूंगी जो कुछ भी बेसिर पैर की बातें लिखते हैं, बीच बीच में जगह छोड़ करके दूर दूर लिख करके खूब पेज भर देते हैं, ऐसा नहीं लिखना है। मैं चाहती हूँ कि इस निबंध में ऐसा कुछ लिखूं कि बात करना कितना ज़रूरी है, टॉकिंग कितना ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों के लिए, इसको सिद्ध करने के लिए अच्छे बिंदु को मैं लिखना चाहती हूँ। तो इस बात का मतलब ये है। तो आंसर में लिखना है कि ये क्या बताता है कि एनी क्या है, Annie knew how to write convincingly and give acceptable arguments. Annie जानती थी कि कैसे आसानी से या प्रभावशाली तरीके से लिख सकते हैं और ऐसे आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं जो कि स्वीकार योग्य हों, एक्सेप्टेबल हों, सबको स्वीकार हों, ऐसे कैसे हम लिख सकते हैं। तो ये सभी पांच बातों से हमको पता लगा कि एनी किस तरह की व्यक्ति है। चलिए thank you. M.P.English classes को आप जरूर सब्सक्राइब कर लेना। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब करना यदि आप नहीं जानते हैं तो लाल कलर से आपके मोबाइल में सब्सक्राइब लिखा हुआ होगा, उसको आप टच करेंगे, टच करते ही वो वाइट कलर में बदल जाएगा, यानी चैनल सब्सक्राइब हो चुका है। बगल में बेल आइकॉन है, उसको जरूर प्रेस करें। प्रेस करते ही तीन तरह के ऑप्शन आएंगे, इसमें सबसे ऊपर के ऑप्शन ऑल को आप टच करेंगे तो जो भी वीडियो मैं बनाऊंगा वो तुरंत आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा जल्दी से जल्दी। और इस तरह के वीडियो आपको देखना है, ग्रामर रिलेटेड, निबंध रिलेटेड, सभी तरह की हमने प्लेलिस्ट बना रखी है M.P.English classes पर, आप उसमें जाएंगे तो आपको सभी तरह के वीडियो की लिंक मिल जाएगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें, कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.